अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, असदुद्दीन ओवैसी के बारे में कौन नहीं जानता। वो भारतीय राजनेता हैं। वो ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के यानी कि A I M I am के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। ओवैसी साहब इन दिनों काफ़ी चर्चा में हैं। उन्होंने संसद में शपथ लेते वक्त जय फ़लस्तीन और अल्लाह अकबर का नारा लगाया। उसके बाद उनके साथ में जो कुछ होना शुरू हुआ और फिर अल्लाह तबारक व तआला का ऐसा करिश्मा हुआ कि यह सब जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। यह बात तो आप जानते ही हैं कि असदुद्दीन ओवैसी साहब कौन हैं। दोस्तों, ऐसा करने के लिए काफ़ी हिम्मत की ज़रूरत होती है। तो पूरा मामला क्या है, आइए आपको तफसील से बताती हैं। दोस्तों, आज जो सच्चा मुसलमान होगा, जिसके दिल में मुसलमानों के लिए हमदर्दी होगी, वही इस वीडियो को पूरा आखिर तक देखेगा। और असदुद्दीन साहब से मोहब्बत करने वाले इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, जब कहीं पर भी कुछ भी मुसलमानों के खिलाफ होता है तो सिर्फ एक ही नाम सामने उभर कर आता है, वो है असदुद्दीन ओवैसी। जी हाँ दोस्तों, असदुद्दीन ओवैसी साहब ही वह हस्ती हैं जो मुसलमानों की आवाज़ को बुलंद करते हैं, मुसलमानों के साथ खड़े होते हैं। दोस्तों, असदुद्दीन ओवैसी ने हैदराबाद से बीए तक की पढ़ाई की और उसके बाद से लंदन चले गए। वहां पर उन्होंने बैचलर ऑफ लॉ बैरिस्टर की पढ़ाई की। असदुद्दीन ओवैसी साहब सिर्फ राजनेता नहीं बल्कि वह एक वकील भी हैं। असदुद्दीन पहली बार 2004 में हैदराबाद के लोकसभा क्षेत्र से सांसद चुने गए। उसके बाद वो 2009 और 2014 में भी हैदराबाद क्षेत्र से सांसद चुने गए। 2019 के आम चुनाव में वो अपनी पार्टी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से फिर से हैदराबाद क्षेत्र से उम्मीदवार हुए और फिर जब एक बार 2024 में इलेक्शन हुआ तो असदुद्दीन ओवैसी ने हैदराबाद से बड़ी जीत हासिल करी और संसद में अपनी सीट को पक्का करा लिया। लेकिन 25 जून को शपथ लेने के दौरान शपथ लेने के बाद जय भीम, जय मीम, जय तेलंगाना और फिर जय फलस्तीन बोला। उसके बाद में तकबीर अल्लाह अकबर पर अपनी बात को ख़त्म कर दिया। लेकिन जैसे ही ओवैसी साहब ने जय फलस्तीन बोला तो सांसद में हंगामा हो गया। जितने भी बीजेपी के सांसद थे उन्होंने हंगामा करना शुरू कर दिया और तब से लेकर अब तक ना जाने क्या किया ओवैसी साहब पर टिप्पणी की जा रही है। कुछ लोग ओवैसी साहब को हमास का आदमी बता रहा है तो कुछ लोग पाकिस्तान का आदमी बता रहा है और काफी गालियां भी दी जा रही है। यहां तक के राष्ट्रपति के पास भी ये सिफारिश कर दी गई है कि ओवैसी की संसद की सदस्यता खत्म कर दी जाए। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर गैर कानूनी वाली बात यह है कि अगर जय फ़लस्तीन का नारा लगाना हिंदुस्तान में कोई जुर्म होता तो ओवैसी साहब ऐसा कभी नहीं करते, क्योंकि ओवैसी साहब कोई जाहिल नहीं है, बल्कि उन्होंने लंदन से वकालत की डिग्री हासिल करी हुई है और ऐसा करने से पहले उन्होंने काफ़ी सोचा समझा होगा, तब जाकर उन्होंने जय फ़लस्तीन का नारा लगाया होगा। अगर यह हमारे संविधान के खिलाफ होता या हमारे कानून के खिलाफ होता तो ऐसी बातें और ऐसी हरकतें ओवैसी साहब कभी नहीं करते, क्योंकि वो संविधान और कानून का पालन करने वाले शख्स हैं। लेकिन उनके खिलाफ मीडिया पर और सोशल मीडिया पर काफ़ी बातें चलाई जा रही है, उनके सदस्यता को रद्द करने की बात की जा रही है, यहाँ तक कि उनको जेल में डालने या उनको कड़ी से कड़ी सजा देने की बात की जा रही है। तो दोस्तों, ओवैसी साहब से ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि ओवैसी साहब पढ़े लिखे इंसान हैं और उन्होंने जो भी किया संविधान और कानून को मद्देनजर रखते हुए ऐसा किया होगा। ओवैसी साहब को लेकर वैसे भी बहुत सी बातें चलाई जाती है। हमारे कुछ मुसलमान भाई हैं, उन्हें भाजपा का दलाल कहते हैं, उन्हें बीजेपी से पैसे खाए हुए बोलते हैं। इन सब बातों के बावजूद भी ओवैसी साहब पीछे नहीं हटे। उनके ऊपर कई बार गोलियां भी चलाई गई, कई बार हमले किए गए, लेकिन फिर भी वो डटे रहे। बस आखिर में अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ओवैसी साहब को सलामत रखे, उनकी हिम्मत में इजाफा करें, उनको हमारा लीडर बनाएं। आमीन या रब्बल आलमीन। प्यारे दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर टाइप कीजिएगा, पता नहीं किसका आमीन कबूल हो जाए। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक फिर नए वीडियो के साथ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।